हमने पिछली वीडियो में क्या बताए? डिएफे का एक moje का, घेमों किस तरह से DFA को कुछ बनाते हैं। तो आपको वहां से आइडिया क्या लग दिया होगा कि किस तरह से kindly लगते ही है। और आपको कहीना कहीन सिंखलों लगने लग अगा का, ठीक है। Finite Automata Finite Automata Divide के गए है बाद दिर फर्दर डिवादे इंटो पार्ट यहां लिखा हुग है Bit Bit Output Without Output Bit Out Output ठीक है 1 Bit Output 1 Bit Out Output तो इसको यहां पर क्या कौन-कौन से आते हैं जैसे इनका जो डिवाइड हुआ है इनके दो पार्ट उलते हैं जैसे एक होता है मूरे मेशीन ठीक है एक मूरे होता है एक मिले मेशीन होता है ठीक है जो यह दोनों जो मसीन से हैं वो Bit Output ठीक है वहां पर क्या होता है आपको टेंसल नमारी कोई बात नहीं है आपको हर चीज सिंपल से बताए जाए कोई भी काई भी एक कठना जी नहीं आएगी यह गारेंटी है जैसे Bit Output में क्या होत यह इसको तीन बागों में डवाइट किया गया है जैसे DFA NFA और NULL NFA ठीक है यह जो finite Automata है जैसे मैं इसको complete करूँगा जेतनी parts है बैसे हमारा finite Automata complete हो जाएगा ठीक तो इसके जो parts है इसको दो भागों में एक Bit Output यहां पर क्या कहे आउट पूट जब मूरे और मिल्ले मशीन को आपको पढ़ाएंगे तो आपको difference पता चली इन दोनों में मूरे और मिल्ले में इन में difference क्या होता इसका जो output होता है जिस मूरे मसीन है इसका जो output होता है associate with the state मूरे में मिल्ले मसीन क्या होता जो output होता है वो associate with the input आपको हर चीज आस्वानी से मिले की वहाँ पर सबसे पहले मैं कहां से start करूँगा DFA से तो यहां से मैं topic को start कर रहा हूं इसके बाद मैं NFA बताऊंगा इसके बाद मैं बताऊंगा इसके बाद मूरे और मिले तो क्रम बाई क्रम मैंने की topic मैंने बताए step by step जाना है तो सबसे पहले DFA बनाएगे तो DFA मैंने बताया है किस तरह बनाते हैं तो वहां से आपको कुछ न कुछ idea मिला होगा तो यहां पर जब यह लगाएगे तो कुछ चीज़ें आपके दिमाग में रहेंगे तो यहां से जैसे मैं बताऊंगा तो बहुत सारी चीज़ें आपको पहले से पता होंगी इसलिए मैंने आपको डेमो दिया अब यह NFA इसके बाद नला NFA इसके बाद दिये हमारा complete तो हमारा यह finite automata क्या होगा complete हो जाएगा ठीक है